हमारे देश में एक कहावत है कि जो इंसान दूसरे के लिए गड्ढा खोदता है, एक दिन वो खुद उसी गड्ढे में गिर जाता है। आज की जो ये घटना है, ये बिल्कुल इसी पे आधारित है। दरअसल ये घटना है 16 मार्च 2022 के शाम के लगभग 6 से 7 बजे के करीब, जब कुछ लोग अपने कामों से वापस एक पुलिये के रास्ते होते हुए अपने घर जा रहे थे। अचानक उस पुलिये के आसपास उन्हें कुछ दुर्गंध महसूस होता है। जब लोग उस पुलिये के तरफ नीचे झांक करके देखते हैं तो वहाँ पे एक बोरी पड़ा हुआ था। वो बोरी काफ़ी आपत्तिजनक स्थिति में था। लोग तुरंत एरिए को पुलिस को इन्फॉर्म करते हैं। पुलिस घटनास्थल पे पहुंचती है और जब उस बोरी को खोला जाता है तो उसमें से एक महिला की लाश निकलती है, जिसकी उम्र लगभग 25 से 26 साल होती है। पुलिस उस महिला के बारे में वहां पे मौजूद तमाम लोगों से पूछताछ करती है, लेकिन कोई भी व्यक्ति इस महिला को पहचान नहीं पाता है। पुलिस उस बॉडी को अपने कब्जे में ले करके और लगभग दो दिनों तक इसकी तलाशी करती है, लेकिन उस दो दिनों के बीच में भी पुलिस को इस महिला के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं मिल पाती है। आखिरकार पुलिस वालों ने तीन दिनों के बाद, लगभग बहत्तर घंटे के बाद इस महिला का जब पोस्टमार्टम कराया तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट से ये साफ पता चल गया कि इस महिला की किसी ने गला दबा करके हत्या की है। अब पुलिस वालों के सामने बहुत सारे सवाल खड़े थे कि आखिरकार ये महिला है कौन, यहाँ तक पहुँची कैसे और इसकी हत्या किसने करी है। पुलिस को इस केस को सॉल्व करने में पसीने छूट जाते हैं, लेकिन आखिरकार एक दिन इस महिला की पहचान हो ही जाती है। और जब इस महिला की हत्या का खुलासा होता है और जब यह खबरें सोशल मीडिया से लेकर अखबारों तक प्रेषित होता है और जब लोगों तक पहुंचता है तो लोग भी ये जान करके काफ़ी हैरान परेशान और कहीं ना कहीं सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि आखिरकार आज भी हमारे देश में, हमारे समाज में न जाने कैसे कैसे विकृत मानसिकता के लोग भरे पड़े हुए हैं। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं safar crime tak. आज की जो मैं सच्ची घटना आपको बताने वाला हूँ, ये सच्ची घटना है, rajasthan का एक ज़िला पड़ता है अरवल, और इसी अरवल के इलाका पड़ता है भिवाड़ी, और इसी भिवाड़ी के अंतर्गत एक थाना पड़ता है तितारपुर। तितारपुर के इंदिरा बस्ती में इस महिला की लाश मिलती है। पुलिस लगभग पंद्रह दिनों तक इस महिला की जान पहचान निकालने की कोशिश करती है। जब कोई भी पहचान नहीं निकलती है तो तितारपुर के एसपी एक टीम की गठित करते हैं और इस टीम को उस एरिए में हर जगह भेजा जाता है उस फोटो के साथ में, लेकिन इस महिला की कोई पहचान तो नहीं मिल पाती है। लेकिन भिवाड़ी के ही एक होटल मालिक एक छोटा सा क्लू देता है, कहता है कि साहब इस महिला को तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन इस महिला की बॉडी जिस दिन मिली थी ना, उससे दो दिन पहले इस एरिए में एक सफ़ेद कलर की इनोवा कार लगभग तीन चार बार आते जाते मैंने देखा था। पुलिस वालों को इस केस में एक पहला क्लू मिला था। पुलिस वाले इस मामले को इतना सीरियस ले चुके थे कि किसी भी एंगल को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहते थे। पुलिस वालों ने जब उस तमाम एरिए के सीसीटीवी फुटेज को खंगाला तो आखिरकार वो गाड़ी मिल गई।
जब उस गाड़ी का नंबर निकाल करके और उसका एड्रेस निकाला गया तो ये एड्रेस था दिल्ली का एक जगह पड़ता है कड़कड़डूमा, जो कि ये गाड़ी एक महिला के नाम पर रजिस्टर्ड था, जिस महिला का नाम था आरती गुप्ता। पुलिस वालों को लगता है कि शायद यही महिला आरती गुप्ता है। पुलिस वाले जब उस एड्रेस पे पहुंचते हैं और उस घर की बेल बजाते हैं तो उस घर से जो बाहर महिला निकलती है वो महिला कोई और नहीं होती है बल्कि आरती गुप्ता ही होती है। पुलिस वाले जब उससे उसका नाम पूछते हैं तो वो नाम अपना आरती गुप्ता बताती है। फिर पुलिस वाले उस महिला का तस्वीर दिखाते हुए आरती गुप्ता से पूछते हैं, क्या तुम इस महिला के बारे में जानती हो? तो आरती गुप्ता उस फोटो को देख के साफ मना कर देती है कि इस महिला को मैंने आज से पहले कभी देखा ही नहीं है। फिर पुलिस वाले उस गाड़ी की फ़ोटोज़ को दिखाते हुए पूछते हैं कि क्या ये गाड़ी आपकी है? तो वो आरती गुप्ता तुरंत एक्सेप्ट कर लेती है कि हाँ, ये गाड़ी मेरी है। फिर पुलिस वाले उससे पूछते हैं कि क्या ये आपकी गाड़ी कभी rajasthan के अलवर के तरफ गई है? तो आरती गुप्ता बताती है कि इसके बारे में मुझे कुछ भी जानकारी नहीं है। फिर पुलिस वाले आरती गुप्ता के पति महेश गुप्ता के पास जाते हैं। महेश गुप्ता जो कि एक बिजनेसमैन होता है, जो एक कपड़ों का व्यापारी होता है, जो काफ़ी रईस आदमी होता है। पुलिस जब महेश गुप्ता के पास जाती है और इस महिला का फ़ोटो दिखाते हुए पूछती है तो महेश गुप्ता कहता है कि मैं इस महिला को नहीं जानता हूँ। लेकिन जब गाड़ी के बारे में पूछती है तो महेश गुप्ता कहता है कि मेरी गाड़ी कभी भी अलवर या फिर rajasthan के तरफ नहीं गई है। लेकिन पुलिस वालों को कहीं ना कहीं आरती गुप्ता और महेश गुप्ता के ऊपर शक चला जाता है। लेकिन पुलिस के हाथ में ऐसा कोई भी क्लू नहीं होता है कि वो आरती गुप्ता और महेश गुप्ता को रिमांड पे ले सकें। फिर पुलिस उस फोटो को लेकर के और उस एरिए के तमाम थानों में जाती है और उस फोटो को दिखा करके जब पूछताछ करती है तो आखिरकार गांधीनगर थाने से ये रिपोर्ट मिल जाती है कि इस महिला का 14 मार्च 2022 के शाम को 6 बजे के करीब गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज कराया गया है, जिस महिला का नाम होता है नेहा खत्री। पुलिस जब इस नेहा खत्री के एड्रेस पे पहुंचती है तो उसके घर पे उसके बूढ़ी माँ बाप होते हैं। जब उसके बूढ़े माँ बाप से इसकी फ़ोटो दिखा करके पूछते हैं तो बूढ़े माँ बाप तुरंत अपनी बेटी नेहा खत्री का फ़ोटो देख करके पहचान लेते हैं और कहते हैं कि 14 मार्च 2022 को मेरी लड़की, मेरी बेटी बैंक गई थी पैसा लाने के लिए, लेकिन वहाँ से वो दोबारा वापस ही नहीं। फिर हमने गांधीनगर थाने में जा करके अपनी बेटी का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज कराया था, लेकिन वो पुलिस वाले सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। पुलिस उस बूढ़े माँ बाप से पूछती है कि तुम्हारी बेटी काम क्या करती है, तो बूढ़े माँ बाप बताते हैं कि मेरी बेटी एक प्राइवेट ट्यूशन टीचर है। पुलिस यहाँ पूछती है कि तुम्हारी बेटी कहाँ पढ़ाती है, तो इसके बाद वो बूढ़े माँ बाप एक अजीब खुलासा करते हैं। एक्चुअली जो बूढ़े माँ बाप वो एड्रेस बताते हैं वो एड्रेस कोई और नहीं बल्कि आरती गुप्ता और महेश गुप्ता का ही घर होता है। पुलिस तुरंत आरती गुप्ता और महेश गुप्ता को अपने हिरासत में लेती है और इनसे सख्ती से पूछताछ करती है। जब सख्ती से पूछताछ करती है तो आखिरकार महेश गुप्ता अपना जुर्म कबूल कर लेता है, लेकिन जब इसकी पूरी कहानी बताता है तो वाकई में दोस्तों इंसानियत शर्मसार हो जाती है। महेश गुप्ता बताता है कि नेहा खत्री मेरे दो बेटों को पिछले दस सालों से ट्यूशन पढ़ा रही है।
दो सालों तक तो बिल्कुल ठीक चला, लेकिन दो सालों के बाद मेरा और नेहा खत्री के बीच में अफेयर शुरू हो गया था। हम दोनों जहाँ भी मिलते थे एक दूसरे के साथ में एक पति पत्नी के जैसा संबंध बनाते थे। नेहा खत्री महेश गुप्ता के पत्नी आरती गुप्ता की जितनी खूबसूरत नहीं थी। आरती गुप्ता वाकई में बहुत खूबसूरत थी। नेहा खत्री आरती गुप्ता के जैसा खूबसूरत बनने के लिए इन दस सालों में महेश गुप्ता से लगभग 35 लाख रुपए ले चुकी थी और ये सारे पैसे अपनी खूबसूरती बढ़ाने के लिए अपने ऊपर खर्च की थी। जब 10 साल का समय गुजर गया तो एक दिन नेहा खत्री ने महेश गुप्ता से शादी का प्रपोजल दिया, लेकिन महेश गुप्ता ने यहाँ पे साफ मना करते हुए कहा कि तुम अच्छे तरीके से जानती हो कि मैं एक शादीशुदा आदमी हूँ, मेरी पत्नी है और दो बच्चे हैं जिन्हें तुम खुद ट्यूशन पढ़ाती हो, मैं तुमसे शादी कैसे कर सकता हूँ। इधर नेहा खत्री के ऊपर उसके घर परिवार वाले शादी के लिए दबाव देते हैं। एक दिन इन सारे परेशानियों को झेलते हुए नेहा खत्री पॉइजन खा लेती है और आत्महत्या करने की कोशिश करती है, लेकिन उसके घर वाले किसी भी तरीके से नेहा खत्री को बचा लेते हैं और हाथ जोड़ करके माफ़ी मांगते हुए कहते हैं कि बेटा तुमको जिससे मर्जी हो शादी कर लेना, लेकिन आइंदा से कभी ऐसी हरकत मत करना। नेहा खत्री फिर एक बारी महेश गुप्ता को प्रपोजल देते हुए कहती है कि तुम्हें मुझसे शादी करना ही पड़ेगा। महेश गुप्ता भी इन सारे बातों से कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था। एक दिन नेहा खत्री ने एक प्लान बनाया और महेश गुप्ता से जा कर के कही कि तुम अपनी पत्नी आरती गुप्ता की वजह से ना मुझसे शादी नहीं कर रहे हो, तो मेरे पास एक प्लान है, क्यों ना तुम आरती गुप्ता को ही अपनी ज़िंदगी से निकाल दो। जब ये पूरी प्लान महेश गुप्ता को नेहा खत्री बताती है, महेश गुप्ता भी तैयार हो जाता है और इसकी एक तारीख तय की जाती है। तारीख होती है 14 मार्च 2022 को। 14 मार्च 2022 को उसी सफ़ेद कलर की इनोवा गाड़ी में महेश गुप्ता, आरती गुप्ता और नेहा खत्री तीनों गाड़ी में बैठते हैं और पीछे के सीट पे महेश गुप्ता के दो नौकर, जिसमें से एक का नाम राजू और दूसरे का नाम रमेश यादव होता है, पांचों एक गाड़ी में बैठते हैं और, और गाड़ी शहर से बाहर निकलना शुरू करती है। जब ये गाड़ी सुनसान जगहों पे निकलती है तो उस गाड़ी के शीशे बंद कर दिया जाता है। उस गाड़ी के अंदर इतने काफ़ी तेज़ म्यूज़िक बजाया जाता है कि अंदर की आवाज़ बाहर ना निकल सके। जब गाड़ी पूरे स्पीड में होती है, म्यूज़िक पूरे लाउडली बजता है कि अचानक महेश गुप्ता के दोनों नौकर इस महिला के गर्दन में रस्सी लगा करके और इससे जान से मारने की कोशिश करना शुरू कर देते हैं। तभी ये महिला ज़ोर ज़ोर से चीखने और चिल्लाने लगती है, लेकिन जिस महिला के गले में ये रस्सी डाले थे ये महिला कोई और नहीं बल्कि नेहा खत्री थी, जिसने इस षड्यंत्र को रचा था। आखिरकार महेश गुप्ता के दोनों नौकरों ने उस नेहा खत्री के गले में रस्सी डाल करके और उसकी साँसें छीन लेते हैं। फिर इस गाड़ी को उस पुलिया तक ले जाते हैं और उसकी बॉडी को एक बोरी में पैक करके और वहाँ पे पुलिया के नीचे फेंक देते हैं और वापस अपने घर चले आते हैं। दो दिन के बाद जब वो बॉडी सड़ना शुरू होता है और जब उस रास्ते से लोग गुजरते हैं तो उसकी बदबू जब उन, उनके नाकों तक पहुंचती है तो इस केस का खुलासा होता है। दोस्तों, मुजरिम चाहे कितनी भी शातिरपन से अपना जुर्म कर ले, लेकिन जुर्म कभी नहीं छुपता है। एक ना एक दिन इसका खुलासा ज़रूर होता है और इस केस में भी बिल्कुल वैसे ही हुआ। वाकई में दोस्तों, जब महेश गुप्ता ने ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताया तो पुलिस वाले महेश गुप्ता की तरफ देखते हुए कहते हैं कि काश तुमने सावधानी से कदम उठाया होता और इसका रास्ता कोई और अपनाया होता। अगर तुमको इतनी ही परेशानी थी इस रिश्तों से लेकर के तो तुम्हें पुलिस की मदद लेनी चाहिए थी। अगर तुमने पुलिस का मदद लिया होता तो आज के डेट में तुम चारों की ज़िंदगी यूं तबाह और बर्बाद नहीं होती और आज नेहा खत्री भी शायद ज़िंदा होती और साथ ही साथ तुम्हारे बच्चों की भी ज़िंदगियाँ ख़राब नहीं होती। पुलिस ने इन चारों आरोपियों को हिरासत में लेकर के और गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके और इन्हें जेल भेज दिया। अब देखना यह है कि आखिरकार इन्हें कोर्ट से सज़ा कब तक मिलती है और क्या मिलती है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को ठेस या किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना है, बस आपको बताना है आप जहां भी रहे सुरक्षित रहे और अपनों का ख्याल रखें। बाकी दोस्तों, आज की जो ये सच्ची घटना है, आपको कहानी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।